Friends, welcome back to my channel. Very very good morning friends. तो अभी बज रहा है दस, सुबह के मॉर्निंग के दस बज रहे हैं। बच्चों के आने का टाइम भी हो गया है और मेरा जो चश्मा है ना, इसमें फ्लैश आता है हमेशा, इसीलिए मैं निकाल देती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने आज पहना है लहंगा, वेयर किया है मैंने और इस पर दुपट्टा, ब्लाउज़ सब कुछ मैचिंग कर लिया है। लहंगा मेरी भाभी ने दिया है मुझे, काफ़ी अच्छा लहंगा है। और आप लोगों ने मुझे कहा था कि ये वाला कंगन जब मैंने पिछली बार पहना था ना, तो आप लोगों ने मुझसे पूछा था, तो ये देखिए मैं आप लोगों को पास से दिखा रही हूँ। इसमें राधा कृष्णा भी हैं और बहुत अच्छा ये चूड़ा है, कंगन चूड़ा टाइप आप बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज मैंने ये सब पहन के वेयर की है अपनी शॉर्ट्स वीडियो को, तो जाके देख लीजिएगा। आप लोग पूछते हैं ना कि आपको कब टाइम मिलता है, घर के इतने सारे काम होते हैं कि आप कब टाइम निकाल लेते हैं कि आप शॉर्ट्स भी कर लेते हो, घर के काम भी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यही वाला टाइम होता है मॉर्निंग में सभी को आ, मतलब निपटा के उसके बाद मैं करती हूँ। अभी मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया है, मॉर्निंग का काम करके मैं तैयार होके पहले मैं वीडियो में शूट कर रही थी, क्योंकि मैंने दो तीन दिन से काफ़ी मतलब बहुत गेप कर दिया मैंने शॉर्ट वीडियो में। प्लीज़ आप लोग जाके देख लीजिएगा फ्रेंड। और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं पहले अपने कपड़े को चेंज कर लेती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ। तो चलिए फटाफट काम निपटाते हैं, ब्रेकफास्ट बनाते हैं। मेरी sasu maa को दवा भी खाना है और मैं बैठ गई हूँ शॉर्ट वीडियो के लिए। तो ये देखिए मेरा लाइट वीट लेके मैं चलती हूँ अंदर, सब हटाती हूँ और ड्रेस भी चेंज करूँगी। और सासू माँ वेट कर रही हैं, सासू माँ वेट कर रही हैं कि ब्रेकफास्ट मुझे कब मिले। और यहाँ बहू है कि शॉर्ट्स video ke chakar me पड़ी हुई है। तो ये रही मेरी सासू माँ, काफ़ी दिन के बाद आप लोगों को मेरी सासू माँ दिख रही है मेरे ब्लॉग में। तो गुड मॉर्निंग मम्मी।
गुड मॉर्निंग।
अरे मम्मी बोलो क्या हुआ, ब्रेकफास्ट नहीं खाई हो, नाश्ता नहीं की हो?
नहीं नहीं कुछ ऐसा नहीं।
कैसा है, सो गई थी?
थोड़ी सी सो गई थी।
मेरी सासू माँ थोड़ा सा सो गई थी, उनको नींद आ गई थी। तो चलिए जल्दी जल्दी ये सब आ, चेंज करते हैं, फिर आप लोगों से मिलते हैं।
अब जल्दी।
सो फ्रेंड्स मैं किचन में आ गई हूँ और किचन में फटाफट मैंने चाय बनाई। मॉर्निंग में एक बार हम लोगों ने चाय पी थी, ये सेकंड टाइम वाली चाय है। तो मैंने कुछ पोहा बनाने जा रही थी बट नहीं बनाई और खाना बनाने के लिए लेट हो रहा था, तो इसलिए फटाफट सासू माँ का कुछ ब्रेकफास्ट करने का मन भी नहीं था, बस दवा खानी थी, तो उन्हें दो चार बिस्किट दे दी और चाय दे दिया। और मुझे मेरा भी आज ब्रेकफास्ट खाने का मन नहीं है। कभी-कभी ऐसा मॉर्निंग में होता है ना कि ब्रेकफास्ट नहीं मन करता है, अगर रात को बहुत ज़्यादा हैवी खा लेते हैं तो मॉर्निंग में कभी-कभार ऐसा होता है कि कुछ खाने का मन नहीं करता है। तो बस सासू माँ को नॉर्मली चाय और ये दो बिस्किट ही वो खा रही हैं दवा के तौर पे, और मैं तो सिर्फ चाय ली है। तो हम लोग आफ्टरनून में जल्दी ही खाना खा लेंगे, अगर ब्रेकफास्ट हम लोग नहीं करते हैं ठीक से तो फिर आफ्टरनून में जल्दी ही खाना खा लेते हैं। और यहाँ मेरी सासू माँ अपना ब्रेकफास्ट कर रही हैं और मैं उनके साथ में मस्ती कर रही हूँ, अपनी भी चाय लेके आ गई हूँ।
और मैं अपनी चाय ली हूँ, उनके साथ मैं कुछ बोल रही हूँ, उन्होंने कुछ बोला था फ़नी, तो बस उन्हीं के साथ में वही हँसी हो रही थी। मैंने उनको ये बिस्किट दी ना तो वो बोल रही थी कि ये बिस्किट मैं मतलब मेरे ससुर जी कुछ बोलते थे, वो कैसे बताऊँ आप लोगों को ब्लॉग में। तो बस उसी पे मैं और मेरी सासू माँ बहुत हंस रहे थे वही बात लेके। और थोड़ी बहुत ये सब बात करने के बाद मैं पहुँच गई किचन में फटाफट, क्योंकि लंच बनाने, क्योंकि बच्चे आ जाएंगे, बच्चों का एग्ज़ाम चल रहा है तो बच्चे जल्दी ही आ जाते हैं। और किचन में जब आ जाओ ना तो पहली बात तो कुछ समझ में नहीं आता बनाएं क्या। तो कल कल या संडे को इवनिंग में हस्बैंड सब्ज़ी ले आए थे और मैंने सारी सब्जियां अरेंज तो कर ली है, बट जो हरी सब्ज़ी होती है ना उसे छाट उट के रखना पड़ता है। तो वही सब मैं देख के एकदम मेरा दिमाग पागल हो रहा था। पालक भी था, मेथी भी थी, धनिया भी था, तो ये सबको अगर छाट के ठीक से ना रखो ना तो एक दिन में सब्जियां गल जाती हैं। तो वही सब देख के मैं मुझको बहुत गुस्सा भर रहा था। और मेरे फ्रिज में ना सारा सामान अभी सब तितिर बितिर हुआ है। बच्चों का बस एग्ज़ाम जैसे ही हो जाता है फिर उसके बाद नवरात्रि भी आने वाली है, तो बस सफाई होगी किचन की, फ्रिज की, तो बस उसी का वेट कर रही हूँ। अभी तो जो सब्जियाँ हैं पहले उसे छाँट लेती हूँ। तो मैं गुस्सा कर रही थी तो मेरी सासू माँ बोली कि तू गुस्सा मत कर, एक काम कर ला मुझे दे दे, मैं भी तेरी हेल्प कर देती हूँ। तो यहाँ पे अभी झाड़ू वगैरह तो लगाना ही था मॉर्निंग में, तो सासू माँ ने थोड़ी सी मदद कर दी। मैंने मेथी की गांठ खोल के उन्हें दे दी और उन्होंने मेथी आ, मतलब मैं अपना यहाँ पे दाल चावल भी मैंने पालक की दाल चढ़ा दी है और चावल चढ़ा दिया है आफ्टरनून के लंच के लिए। तो वहाँ गैस पे पक भी रहा है, मैं फ़ोन पे बात भी कर रही हूँ, सासू माँ के साथ मैं काम भी कर रही हूँ। तो देखिए मेरे अंदर कितने ज़्यादा टैलेंट है, मैं ये भी कर लेती हूँ वो भी कर लेती हूँ। तो यहाँ पे काम छोड़ छोड़ के मैं कुछ और भी कर रही थी और मेरी सासू माँ ने मतलब मेरी हेल्प कर दी फटाफट। ये ना हरी सब्जियाँ ना अगर कोई साथ में हो ना तो फटाफट हो जाता है। और मेरा फ़ोन पे बात भी स्टार्ट था तो फ़ोन पे बात भी कर रही थी मेरी जेठानी मम्मी। सुबह मॉर्निंग में मॉर्निंग स्टार्ट होती है तो बातें भी स्टार्ट हो जाती है सभी से, तो वही सब कर रहे थे हम लोग। और फटाफट ये सब किए, धनिया की गुंडी थी, मेथी की गुंडी थी, थोड़ा सा टाइम लग गया तो उसे निपटा के फिर हम लोग बाकी के अपने कामों में, बाकी के क्या फिर बच्चे आ जाते हैं, बच्चे आने के बाद में फिर काम होता नहीं घर में। बच्चे जब तक स्कूल में हैं, ट्यूशन में हैं, तभी तक समझो सारा काम अच्छे से निपटा लो। और घर खाली रहता है ना तो काम बहुत जल्दी हो जाता है। और उसी में सभी लोग अगर आगे पीछे चलते रहते हैं ना तो मैं मुझसे तो काम बिल्कुल भी नहीं होता है। मैं अपनी रूटीन बता रही हूँ। तो मैंने सब्ज़ी वगैरह छाटी, ये सब रखा, फिर मैं हाँ हॉल में आ गई। मैंने बड़े वाले सोफ़े का कवर कल धुल दिया था निकाल के, तो ये छोटे वाले सोफ़े का और ये पिलो कवर ये सब मुझे धुलना था, तो यही निकालने के लिए बैठी हूँ यहाँ पे आके।
और अंदर के बिस्तर वगैरह भी मुझे लगाने हैं तो वन बाय वन करके एक एक रूम में क्लियर करती रहती हूँ एक एक रूम में मैं झाड़ू लगाती रहती हूँ। मेरा ऐसा होता है। तो यहाँ पे फ़ोन, मेरी sasu maa का फ़ोन है। आप लोगों को भी पता है कि मैं डेली मेरे पास फ़ोन नहीं है, दो दो फ़ोन नहीं है, मैं एक ही पे सॉरी, एक ही पे मैं वीडियो बनाती हूँ तो बात कैसे करती हूँ। तो अभी मेरी सासू माँ है, उन्हीं के फ़ोन से मैं बात कर लेती हूँ, जिससे भी मुझे बात करना होता है, क्योंकि बात करना भी ज़रूरी है किसी ना किसी से। मतलब अगर फैमिली फ्रेंड्स हैं तो बात भी होती रहती है। मैं अपने फ्रेंड लोगों से तो उतनी बात नहीं कर पाती हूँ, हाँ, बट मेरी जो फैमिली है जो ख़ास है, मैं उन लोगों से तो बात करती ही हूँ। तो उन लोगों को भी टाइम देना ज़रूरी है, नहीं तो एक फ़ोन है, वीडियो बनाओ, एडिटिंग करो, अपलोड करो, इसी में आ, सारा जो चार्जिंग होता है और मोबाइल का सारा जो भी कैपेसिटी होती है उसी में चली जाती है, तो हो ही नहीं पाता। तो यहाँ पिलो कवर वगैरह सब खा निकाल दी हूँ और ये जो सोफ़े का कवर है ये भी जाएगा बाथरूम में धुलने के लिए। और आजकल बहुत सारे कपड़े हो रहे हैं धुलने के लिए, क्योंकि अब सभी का नंबर लग रहा है। बेडशीट मैंने धुल दी, सोफ़े का कवर धुल दिया, अब पर्दों की नंबर आएगी। अब मुझे पर्दे को भी धोना है क्योंकि नवरात्रि आ रही है।
और जब से ना बच्चों के एग्ज़ाम चालू है ना तो मैं मॉर्निंग में झाड़ू लगा ही नहीं पा रही हूँ। और सुबह ना एक बार झाड़ू लगा दो घर में ना तो मतलब बहुत अच्छा होता है। हमारे बड़े सभी लोग मतलब घर में यही बोलते हैं कि सुबह एक बार झाड़ू लगा ही देना चाहिए। और उसके बाद दिन भर जो करना है वो करो। एक बार सुबह का घर का कचरा निकाल देना चाहिए। बट मैं क्या बताऊँ, इस बार हो ही नहीं पा रहा है जब से बच्चे का मतलब मेरे एग्ज़ाम स्टार्ट है।
क्या करी?
यहाँ सिद्धि आ गई है, सिद्धि की बातें अब
ड्राइंग की तारीफ़।
क्या आप आप ड्रॉ
स्टार्ट हो गई हैं मेरे साथ में, उसका पेपर कैसा गया, क्या नहीं गया, वो
मैंने सिर्फ़ ऑलवेस्टर यूज़ किया था ना तो मेरी तारीफ़ करी।
आज आपका ड्राइंग का पेपर था?
सब बात वो मेरे साथ करेगी।
ड्राइंग और जीके दोनों था।
डोर बंद कर दो।
माँ जीके जो आपने मेरे को सब ओरल लिया आपने जो मेरा ओरल लिया कुछ भी नहीं आया।
शूज़ ले लो। क्या आया फिर?
आपने जो ओरल नहीं लिया वो नहीं आया।
हाँ।
जो ट्यूशन टीचर ने ओरल लिया था वो आया।
सब आया ना आपको?
दिखाओ इतना इसी पे बता दिखाओ।
नहीं नहीं नहीं, मत दी।
दिखाता हूँ।
अच्छा। पहले हवा तो ले लो।
पहले दिखाऊँगी अब मेरे को चेक भी करना अपने आप।
पेपर अच्छा गया ना आपका?
हाँ अच्छा गया।
तो वो तो अपने आ, मतलब कपड़े वपड़े चेंज करेंगी पी सिद्धि और तब तक आज रिद्धि थोड़ा एक घंटे पीछे ही आती है उससे तो वो जब तक कपड़े वगैरह चेंज करेगी तब तक वो भी आ जाएगी। और यहाँ मेरे हस्बैंड के जो भी कपड़े हैं वो मुझे छाँटने पड़ते हैं। और जो उनके आगे रहता है वही वो धुलने के लिए देते हैं, जो यहाँ वहाँ रखा रहता है वो मेरा काम है, मुझे धुलने के लिए लेना होगा। और यहाँ गद्दे का कवर मैंने कल धुला था तो अभी आज सूख जाएगा तो इसे कल कवर लगा के इसे हटाऊँगी, इसे बेड में रखूँगी। और यहाँ जो भी चद्दर वगैरह है सब घड़ी करूँगी, बिस्तर भी बनाना है मुझे। सिद्धि को अभी बाल धुलना भी है उसका आज, क्योंकि आज ट्यूसडे है, आज उसका बाल भी धो देती हूँ। और बाकी जो मेरे घर के जो डेली काम है वो स्टार्ट है फ्रेंड्स। तो वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग होगी, आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। आप लोग वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, उसके बाद में आप लोग कमेंट करते हैं।
फ्रेंड्स ना मैं ये झाड़ू वगैरह मैंने लगा दिया, सिद्धि आ गई है और मेरा लंच भी बन के रेडी हो गया है। अब अभी मुझे बाकी बेडरूम भी अभी थोड़े से साफ़ करना है और ये सब कर लेते हैं, तब तक फिर उस सभी का लंच का टाइम हो जाएगा। पीयू नहीं आई है, पीयू आती है थोड़ी देर के बाद में। और फ्रेंड्स आप लोगों को ब्लॉग कैसा लग रहा है लाइक से बताइएगा मुझे। और जितने ज़्यादा लाइक्स होंगे आप लोगों का प्यार उतना ज़्यादा मुझे मिलेगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, कहीं जाइएगा मत, मैं फटाफट ये सारे काम निपटा लेती हूँ अपने। थोड़ी देर अभी मैं सिद्धि का हेयर वॉश कराऊँगी, उसके बाद करूँगी। आज मुझे भी अपना हेयर वॉश करना है। आज मैंने किया नहीं, अपने बालों को हेयर वॉश करूँगी, थोड़ा सा टचअप वगैरह भी करना है अपने मेरे बालों को, ये सब करना है। तो फिर चलते हैं, मेरी sasu maa फ़ोन पे बिज़ी हैं और उनको बिज़ी रहने देते हैं, मैं अपना काम कर।
तो सिद्धि नहा के आ गई है, उसको मैं यहाँ दाल चावल मिक्स करके दे देती हूँ घी डाल के। तो इसे मैं मिक्स करके इसी तरीके से देती हूँ अपने बच्चों को और मेरे बच्चे फिर ऐसे आराम से खा लेते हैं। मैंने इसका बाल धुल दिया है, तो ये देखिए बाल धुल लिए और
कि बैठ गई है अपना मोबाइल लेके अपने काम में और जब तक पीहू आएगी तब तक वो खा लेगी। तब तक मैं यहाँ पे पोछा अंदर के रूम में मैं पोछा लगा देती हूँ फटाफट। और तब तक वो बाहर के रूम में मैंने पोछा नहीं लगाया है, तब तक वो पीहू का वेट कर रही हूँ क्योंकि वो भी आएगी तो एक साथ हो जाएगा काम तो फटाफट हो जाएगा। नहीं तो फिर पता है तो यहाँ साफ़ है, वहाँ गंदा है और वो इस समय आ, पता नहीं कौन सा गेम वो खेल रही है ना तो बहुत ही पसीना पसीना हो जा रही है और मिट्टी तो धूल मिट्टी तो जितना हो रहा है हो ही रहा है, वहाँ प्रैक्टिस करती है तो सॉक्स वगैरह निकाल के तो थोड़ा बहुत हो रहा है। तो आने के बाद में मैं उसको भी नहलाऊँगी। तो यहाँ पे पहले देखिए इतने सारे जो कपड़े हैं पहले सबको भिगो देती हूँ और जो थोड़े बहुत हैं पहले धुलूँगी इसको। इतने सारे कपड़े हैं तो बड़े वाले बकेट में पहले साबुन डाल के इसे भिगा दूँगी और फिर मैं इसे इवनिंग में अब धो लूँगी। अगर तुरंत के तुरंत तो कपड़ा साफ़ नहीं होगा ना तो इसलिए तौलियाँ भी हैं, सोफ़े का कवर भी है, बहुत सारा कपड़ा है, मैं बता नहीं सकती, बहुत ज़्यादा कपड़ा है। तो कल के हाँ मुझे वीडियो में कमेंट भी आया था, वॉशिंग ब्लॉग बताइए। तो ये देखिए इतने सारे मैं कपड़े धोती हूँ, मैं क्या क्या आप लोगों को वॉशिंग का ब्लॉग आप लोगों को दिखाऊँगी तो आप लोग खुद बोर हो जाओगे कि मैं इतने सारे कपड़े धुलती हूँ। तो मैं यहाँ पे कपड़ा ना भिगा के छोड़ दूँगी, इसे शाम को मैं धुलूँगी। मैं कभी-कभी ऐसे ही करती हूँ। वैसे तो मैं रात को कपड़ा जो भी होता है ना मैं सुबह धो लेती हूँ, फिर उसके बाद में भी घर में बेडशीट यहाँ वहाँ के जो तौलियाँ होती हैं, अपनी जो डेली हाथ वाथ पोंछने के जो होते हैं, तो ये सब बहुत निकलते हैं जो थोड़े बहुत यहाँ वहाँ के, तो वो सब धुलने के लिए वो आफ्टरनून में फिर मुझे बाद में सारा काम करने के बाद भिगाना पड़ता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे मैं जो पोछा वोछा लगा दी हूँ तो बकेट वगैरह सब धुलूँगी आज इसको। साबुन से मैं दो तीन दिन पोछा लगाने के बाद में फिर इसे साबुन से धुल देती हूँ। तो मेरा डेली का मॉर्निंग का बिज़ी रूटीन ऐसा ही होता है फ्रेंड्स। और बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है सारा काम करने के बाद में, मुझे इतनी थकावट हो जाती है ना, फिर मेरा बिल्कुल भी मन नहीं करता है कि क्या करूँ क्या नहीं करूँ। फिर उसके बाद मैं नहा के निकली और खाना खा के मैं तुरंत ही आफ्टरनून में फिर मैं सो जाती हूँ। यही मेरा डेली का vlog रहता ही है। तो आज ट्यूसडे है, वेडनेसडे को आ, मतलब ये ऐसा रहता है कि मैं ट्यूसडे को अपना डस्टबिन धो ही देती हूँ वीकली की वीकली। तो मैंने यहाँ पे डस्टबिन भी धुल दिया है, बकेट वगैरह भी धो दिया है और मेरे सारे काम ऑलमोस्ट डन हो गए फ्रेंड्स। तो वीडियो आप लोगों को आज का ज़रा से ही पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एक वीडियो बनाने में बड़ी मेहनत लगती है और कमेंट करने में, कुछ भी बोलने में आप लोगों को सिर्फ थोड़े कुछ मतलब सेकेंड ही लगते होंगे और मुझे ये पंद्रह मिनट की दस मिनट की वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है फ्रेंड्स। आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, अपना प्यार दीजिएगा, सपोर्ट कीजिए मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब बढ़ाइए मेरे।